Hi friends, welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो फ्रेंड्स, आज हम एक नई मेडिसिन का रिव्यू देखेंगे। इस मेडिसिन के बारे में मैं आपको बताऊंगी इसके यूजेस, डोसेज, बेनिफिट्स, आप इन टैबलेट्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं और इसे लेते वक्त आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। अगर आपको डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब कर रहे हैं तो भी आपके किसी इलाज के लिए लिख कर दे रहे हैं, ये भी आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं vitory sp tablet की और इसमें आपको थ्री कंटेंट कॉम्बिनेशन आ रहे हैं। एक इसमें मिल रहा है आपको एसिक्लोफेनाक, दूसरा मिल रहा है Sarratipeptidose और तीसरा मिल रहा है Paracetamol. तो ये तीनों कंटेंट से बनी हुई दवा आपके किसी भी दर्द और बुखार को कम करने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अगर आपको किसी भी तरह का दर्द है, जैसे चोट लग गई है लेकिन दिखने वाला दर्द, ऊपर से दिखने वाली चोट नहीं होती है, अंदर दर्द ज़रूर रहता है, इस तरह के जो दर्द होते हैं जो दिखाई नहीं देते ऊपर से, तो ऐसे दर्द हो गए, आपके फ्रैक्चर के दर्द हो गए, आपको बैक पेन में दर्द है, पैरों में, घुटनों में, जॉइंट पेन में दर्द है, सर दर्द हमेशा आपको रहता है, या फिर जो भी लेडीज़ होती है उनको जो भी महीने के चार दिन होते हैं इनमें रहने वाला जो दर्द होता है, जो भी मासिक धर्म में होने वाले दर्द होते हैं, लेडीज़ को पता होगा कि बहुत ज़्यादा अंदरूनी दर्द रहते हैं, पेट दर्द रहता है, कमर दर्द रहता है, घुटनों के नीचे या फिर जो हमारी थाइज होती है इनमें बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो इन सभी दर्द को कम करने के लिए डॉक्टर इस टैबलेट का इस्तेमाल आपके लिए करते हैं। आप इसको अगर घर में रख कर ले रहे हैं तो भी आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको कंटिन्यूसली लेना आपके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। ये आपको इंटरनल ब्लीडिंग करवा सकती है और बहुत से ऐसे अंदरूनी आपके रोग हैं जो आपको बढ़ा सकती है। तो इसीलिए इसको एक या दो या चार दिन से ज़्यादा नहीं लेना है। हफ्ते में आप तीन चार दिन इसको ले सकते हैं, लेकिन कंटिन्यूसली आप एक हफ्ता, दो हफ्ता या फिर महीने भर ले रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। और ये ज़्यादा डोज का जो है फॉर्मूला है, अगर आप कुछ बिना खाए इसको लेते हैं तो अगर आपको आदत नहीं है किसी भी हायर डोज लेने की तो ऐसे में आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो सकती है। इसको खाने के साथ लेना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि आपको अगर पेट के प्रॉब्लम्स रहते हैं हमेशा या फिर एसिडिटी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम रहता है तो आप अगर इसको खाने के साथ लेंगे तो आपको ऐसे प्रॉब्लम नहीं होते हैं। इसलिए आपको ध्यान रखना है, इसको खाने के साथ ही लेना है। ये एंटीपायरेटिक है, इसका मतलब आपका बुखार भी कम कर देगी। बुखार में भी होने वाले जो दर्द होते हैं, हाथ पैरों के दर्द होते हैं बुखार में, या फिर हमारी मूवमेंट जो है हाथ पैरों की कम रहती है, ऐसे में आप इस टैबलेट को ले सकते हैं। ये आपकी बहुत ज़्यादा और बहुत जल्दी मदद करती है। कुछ मिनटों में इसका असर आपको दिखाई देगा। जैसे एक इंजेक्शन जितना जल्दी असर करती है उतना ही जल्दी ये भी असर करती है। इसके अंदर आपको दो कंटेन आ रहे हैं जो एंटी एनाल्जेसिक है और दूसरा एंटीपायरेटिक, मतलब आपके एनाल्जेसिक मतलब आपके दर्द को कम करेगा, बुखार को भी ये कम करेगा। अगर किसी तरह की सूजन हो इससे भी आपको हमेशा राहत मिलती रहेगी। तो इस दवाई को खाने के साथ ज़रूर लीजिए और इसमें एडल्ट में देना ज़रूरी है, बच्चों में इसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। याद रखिएगा कि आपको इसको अगर आप एटीन ईयर से ऊपर जैसे अठारह बीस साल के लड़के हैं, लड़कियाँ हैं, जो भी है, इनको आप आधी गोली से स्टार्ट करेंगे देना और पूरी गोली इनको नहीं देंगे। अगर आप 25 साल से ऊपर की उम्र के हैं तो आप इसको पूरा ले सकते हैं, लेकिन वो भी इसको खाने के बाद लेना ज़रूरी है। अगर इसे लेने से आपको आ, हाथों पैरों में थरथराहट महसूस होती है या फिर किसी भी तरह की एलर्जी महसूस होती है, जैसे शरीर पर रैश वगैरह आपके दिखते हैं, तो आप इसको तुरंत बंद कर देंगे। अगर आपको सीने में जलन जैसे प्रॉब्लम है, जिसको हम एसिडिटी बोलते हैं, इस तरह की भी प्रॉब्लम्स अगर आपको दिखाई देंगे तो इस वाली टैबलेट लेने से पहले एक घंटा पहले आपको एसिडिटी की टैबलेट ले लेनी है। वैसे इसमें डायरिया, पेट दर्द, इस तरह के नॉर्मल जो कॉमन साइड इफेक्ट है वो दिखाई दे रहे हैं। इसके लिए डॉक्टर के पास जाने की खासकर ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन किसी भी साइड इफेक्ट से आपको तकलीफ हो तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखा लीजिए। ये टैबलेट थोड़ा हायर डोज है तो हो सकता है आपको इसे लेने से चक्कर भी आ सकते हैं और इससे ज़्यादा वाली नींद भी आ सकती है। तो कहीं आप ड्राइविंग के दौरान इसको ले रहे हैं तो अपने आप पर ध्यान देना उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसे नींद आती है। और साथ ही में अगर आप अल्कोहलिक है और शराब के साथ अगर इसका सेवन करेंगे तो बहुत ज़्यादा असुरक्षित है, क्योंकि आपको हो सकती है बेहोशी या फिर आपको हो सकती है ड्राउजीनेस। किडनी लीवर से अगर आप रिलेटेड पेशेंट है या फिर आपको हार्ट से रिलेटेड कोई भी बीमारी है, कोई भी मेडिसिन चल रही है, तो भी आपको डॉक्टर को बताना उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है इसे लेने से पहले। अगर आप बदन दर्द की किसी भी तरह की दवाई पहले ले रहे हैं या फिर सर्दी जुकाम की दवाई ले रहे हैं, उसमें आपका पैरासीटामोल अवेलेबल है तो भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि डबल डोज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बने रहते हैं। किसी भी दवाई में एसिक्लोफिनेक और पैरासीटामोल होना बहुत कॉमन और आम सी बात है, तो आप अगर पहले कोई दवाई ले रहे हैं तो प्लीज़ कंटेंट चेक करके लीजिएगा, इससे आपकी डबल डोज नहीं होगी और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको नहीं रहेंगे। सो फ्रेंड्स, आज हम हिट्रो हेल्थ केयर कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं। सेम कंपनी बहुत सी है जो आपको सेम कंटेंट बनाकर दे देगी। इससे पहले भी मैंने जैसे जीरोडॉल का भी रिव्यू किया था, zerodol-sp है, इसमें बहुत सी ऐसी दवाइयाँ आती है जो सेम कंटेंट आपको बनाकर दे देगी। अलग अलग कंपनीज में आती है, आप किसी भी कंपनी का सेम कंटेंट लीजिए, आपको काम बिल्कुल एक जैसा मिलने वाला है, इसमें कोई फ़र्क नहीं होता है, सिर्फ आपको प्राइसिंग में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। अब इसमें देखो टेन टैबलेट की वन स्ट्रिप है और वन स्ट्रिप की जो कीमत है वो फिफ्टी फाइव रुपीज़ इतनी है, अभी भी चल रही है एक्सपायरी में, तो आपको इतने की मिलेगी। अगर आप हिट्रो की लोगे तो। अलग कोई कंपनी की अगर आप लोगे तो हो सकता है प्राइसिंग में आपको हल्का सा उतार चढ़ाव मिल सकता है। सो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी जरूर बता देना। अगर वीडियो यूजफुल और अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। और किसी भी मेडिसिन का रिव्यू अगर आपको चाहिए तो आप मेरे चैनल पर विजिट जरूर कर सकते हैं, आपको हर मेडिसिन का रिव्यू मेरे चैनल पर मिलता रहेगा। So thank you friends video को पूरा देखने के लिए, थैंक यू सो मच.